Hi guys, welcome back to speaking plants. आज मैं आई हूँ टेरेस में और यहाँ पे हमारे छोटी सी गार्डन है। और लास्ट टाइम जब मैं आई थी तो यहाँ पे बहुत सारे plants और cuttings लगा के गई थी। तो आज मैं सोच रही हूँ सारी आपको cuttings के अपडेट और प्लांट के अपडेट दे दूँ, कौन-कौन से प्लांट है और किस तरह से ग्रो हुए हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे cuttings मैंने लगाई थी, जैसे कि पेरू है, एग्लोनिमा है और मनी प्लांट की बहुत सारी cuttings मैंने लास्ट टाइम लगाई थी। तो सारी cuttings मेरी अभी अच्छे से चल रही है। देखिए इस तरह से बुशी होके प्लांट ग्रो हो रहे हैं और बहुत सारे प्लांट भी मैंने लगाए हैं। तो एक एक करके सारे अपडेट आपको देती रहूँगी। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने बहुत सारे मनी प्लांट की cuttings लगाई थी और देखिए इस तरह के बॉटल को कट करके भी मैंने मनी प्लांट लगाया था। देखिए किस तरह से इसमें ग्रो हो रहा है, इस तरह से ट्रेल हो रहे हैं सभी मनी प्लांट और बहुत जल्दी यहाँ पे मनी प्लांट जो है ग्रो हो जाते हैं। और छोटे-छोटे नर्सरी पॉट में भी मैंने कई सारे cuttings लगाई थी और मनी प्लांट की cuttings किस तरह से लगाना है इसकी भी वीडियो मैंने चैनल में शेयर किया हुआ है, आप चाहे तो उस वीडियो को देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं प्रोवाइड कर दूँगी। और देखिए इस तरह से छोटे-छोटे पॉट में मैंने बहुत सारे प्लांट की cuttings लगाई थी। और ये देखिए फिलोडेंड्रॉन की एक और वैरायटी, फिलोडेंड्रॉन की बहुत सारे वैरायटी आती है, उसमें से कुछ वैरायटी मैंने इस तरह से लगाई थी। ये फिलोडेंड्रॉन बर्ल मैक्स है, इसको भी मैंने छोटी सी cuttings लगाई थी। देखिए काफ़ी बड़ा हो चुका है ये प्लांट, इसको अभी मॉस्टिक्स देने की ज़रूरत है तो इसे भी मैं मॉस्टिक दे दूँगी। तो गार्डन में बहुत सारे काम है छोटे-छोटे, वो करना है। और एक बार फिर से मैं सारे मनी प्लांट जो दिखा रही हूँ जिसकी cuttings में लगा के गई थी, अभी देखिए कैसी इसकी growth है। और यहाँ पे मनी प्लांट जो है बहुत जल्दी ही ग्रो होते हैं, जैसे नियॉन पोथोस और मैंने गोल्डन पोथोस दोनों ही लगाए थे, तो दोनों ही cuttings अच्छी तरह से चल गए हैं। और काफ़ी सारे प्लांट भी मैं यहाँ पे लगा के गई थी, तो प्लांट की growth भी बहुत अच्छी तरह से हो रही है। देखिए फिर से मैंने cuttings लगाया था। और ये देखिए ट्रेलिंग पेपरोमिया की मैं एक छोटी सी कटिंग लेकर आके इसमें लगाई थी। अभी देखिए कितना बड़ा हो गया है, इस तरह से ट्रेल कर रहा है, काफ़ी सारे इसके ब्रांचेस निकल आए हैं। और ये है ट्रायो कलर की कैलेथिया। देखिए जब मैं लगाई थी तो अच्छी तरह से ग्रो हो रहा था, अभी इसके सारे जो पत्ते हैं झड़ रहे हैं, नए लीव्स इसमें ग्रो हो रहे हैं। और ये सिंगोनियम की वैरायटी है, सिंगोनियम एल्बो। सिंगोनियम की कई सारे वैरायटी मैंने लगाई थी, मगर सिंगोनियम एल्बो ही लग गया है। और जो पिंक सिंगोनियम है वो अभी तक मुझे नज़र नहीं आ रही है, देखते हैं आगे की तरफ। और फिलोडेंड्रॉन की जो भी मैं वैरायटी लगा के गई थी सारे कुछ ग्रो हो चुके हैं।
तो यहाँ पे हाइबिस्कस भी लगाए थे, वो भी ग्रो हो रहे हैं। और ये देखिए वंडरिंग जो जो ग्रीन वैरायटी होती है, इसकी छोटी सी प्लांट में लेकर आई थी। अभी देखिए बहुत सारे ब्रांचेस इसमें निकल आए हैं, पूरी तरह से पॉट को ये कवर कर रही है। देखिए इस तरह से ट्रेल होने के बाद बहुत ही सुंदर लगता है। नेक्स्ट है फिलोडेंड्रॉन और ये मंजुला पोथोस, इसकी मैंने ट्रिमिंग की थी, कटिंग की थी। अभी देखिए फिर से ये ग्रो हो चुका है। तो यहाँ पे जो प्लांट है बहुत जल्दी ग्रो होते हैं, यहाँ पे इनको अच्छी सनलाइट और ह्यूमिडिटी मिलती है तो प्लांट जल्दी से ग्रो हो रहे हैं। और ये है एग्लोनिमा की एक वैरायटी जो मैं लगाई थी और इसके बेबी प्लांट भी निकल आए हैं। फिलोडेंड्रॉन बिरकिन भी अच्छे तरह से ग्रो हो रहा है। कुछ प्लांट जो है ख़राब हो चुके हैं, लेकिन मैक्सिमम जो प्लांट है मेरे ग्रो हो चुके हैं। अपराजिता का सीड्स लगाया था, उसके प्लांट भी अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। और ये देखिए फायर क्रैकर्स का दो प्लांट में लगाई थी, अभी देखिए कितने अच्छे से ये ग्रो कर रहा है, काफ़ी बड़ा हो चुका है ये प्लांट। और ये टर्टल वाइन की cuttings जो है सारे पॉट में इस तरह से ग्रो हो रहे हैं। अगर ये जो ग्रो होता है तो बाकी प्लांट अच्छे से ग्रो नहीं हो पाते हैं, तो मुझे इसे निकालना पड़ेगा और मैं इसको बार-बार निकाल रही हूँ, मगर फिर से ये ग्रो हो रहे हैं। तो देखिए इसमें मैंने कुछ फिलोडेंड्रॉन की cuttings लगाई थी, ग्रोथ तो है मगर उतनी नहीं है। यहाँ पे सनलाइट थोड़ी सी कम आती है। और ये फिलोडेंड्रॉन की लेमन कलर का प्लांट, उसकी भी ग्रोथ अच्छे से नहीं है, तो इनको मुझे शिफ्ट करना पड़ेगा। और फिलोडेंड्रॉन की दो तीन वैरायटी तो मैं यहाँ पे लगा के गई थी, सारे जो कटिंग से चल गए हैं। और हैंगिंग पॉट्स में मैंने कुछ plants लगाए थे, देखिए किस तरह से यहाँ पे ग्रो हो रहा है। सारे जो हैंगिंग पॉट्स में प्लांट है अच्छे तरह से ग्रो हो रहे हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे प्लांट जो है अच्छे से ग्रो कर रहे हैं और इस बार मैं बहुत सारे cuttings भी लेकर आई हूँ, उनको लगाऊंगी। और देखिए मनी प्लांट के सारे प्लांट मैंने टेबल पे रख दिया है, तो इनको भी नीटली आज अरेंज करना है, तो इसकी भी वीडियो मैं आगे जाके आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Till then take care, happy garden.